जह हैं दोस्तों क्या हल्चा उमीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे होंगे चलिए आज के दिन इस वीडियो में एक फिर से में डिसकसिन करते हैं सीको और सेपिंग सेर्विसेज इलिमिटेड कमपनी को पिछली बार जब मैंने इसके वीडियो बनाते तो आपको बताया है यानि कि कहीं न कहीं यह बाते सही होती हुए दिख रहे है जो आपको बताया था तो एक बाफिर से इस वीडियो में इस कमपनी को डिसकसिन करेंगा और बताएंगे कि नए लोग प्लीस में क्या ओपर्श्यूटी हो सकती है सब जिनका पहले सीज़ेंट है उन्हें क्या क्या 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 हुआ जे जाता है समुझ ऑर इंपोर्ट किया जाताया समानों को वह यह कांपनी काम क्याgrow haar लेकिस्टिक के तो इसको हलके भी लेने की जुरूत नहीं है कि आने वाले सुभे में इस स्टोग में अच्छी खास्टीजी बन सकते और बनी रहने की उमीद भी है अब चलिए अब फॉर्णामेंटल को देख लेते हैं तो फॉर्णामेंटल में देखने में तेगरीमन 173 कौनकास्पस कमनी क अब फॉर्णामेंटल को अच्छा माना जाता है तो पी कम है यानि कि अभी सही समय इसमें इंवेस्टमेंट करने की लिए और जब हम वोग टेग्निकल अनलेसिस करेंगे तो वहां पर भी पता करेंगी कहां पर इसको उठाना है शेयर पैस भी इसके जो पी है उसकी इसाब सब्सक्राइब करीब है और बुक वेलू से ज्यादा है तो यह अच्छी बात हम ऐसा कंपनी का जो रिटर्न निकाल कर देने का दमखम रखती ही रखती है इतना है भी कंपनी का रिटर्न और एक्विटी है एक छोटी सी कंपनी का तो आप समझ सकतें कि फंडमेंटल कितना बढ़ी है कंपनी का और कहीं जगें यह फंडमेंटल इसलिए बढ़ी है कि कंपनी जो काम करती है उस पर लोगों को भरोस्ता है और उसका डिमांड आने वाले समय में बढ़ सकता है अब आच चलिए बढ़नों टेक्निकल अनलेसिस के मादने समझ लेते है और मैंने अपने पीछली वीडियों कई बार बता है कि जब भी चांट पर डवलू का फॉर्मेशन बनता है तो कहीं न कहीं उसमें एक लंबा ब्रेक आउट आने के चांस होते हैं और रब्बे से पंचानवे परसेंट समय में ब्रेक आउट आता है यहां पर जब को बना है तो इस रेस्टेंस को ब्रेक करते हैं अब इतौक करकर देका है और जैसे Warprof Они के लेषंट है पहले उपर निकल बै कि दक से प्राइस से आ रहा है तो आपको सब्क्रम सात रुपय तक लिए त्यार रहना होगा प्रोफिट करने के लिए और जिए उपर जागे हम प्रोफिट बुक करने के लिए त्यार रहेंगे तो अभी सब्प्रम नए वेक्ति को या जिसका पहले से भी इन्वेस्टमेंट ले उन्हें क्या करना है यह जनकारी मिल गई सात रुपे तक लिए आपको त्यार रहना है अब जेली सीधे चलते हैं कमनी के क्वार्टर रिजल्ट कैसे आ रहा है तो क्वार्टर रिजल्ट में सब्स्टिप्लाव का सेल्स नहीं हुआ है यानि कि सेल्स कमनी का बढ़ रहा है कि कमनी के डिमांड बढ़ रही है और सेल्स बढ़ने की वज़े से कमनी का जो ऑपरेटिंग प्रोफिट है जो कमनी का मतलब मेन बिजिनिस से कम आई है वह भी देखिए कि अर्जबरदस तरीके से आपको बढ़ करते हुए ही दीखेगा पिछले कुछ क्वार्टर में ओबर और एक चीज़ तो में असपश्ट हो गए कंपनी का जो फंडमेंटल है वो काफी बढ़िया है और फंडमेंटल धिरे-दिरे और मजबूत ही हो रहा है उम्मीद करता हूँ सीपिंग से लिमेंटेड के बारेम जो बाते में आपको बताई अब पच्छे समझ पा रहा होंगे यदि संशिप्त में कहें तो लंबी यौधी में सीपिंग से एक बहतर रेश्टॉक बन सकता है पैसा कमाने के लिए आपको इसे अपने पोटफोलियो मैट करने के बारेम जरूर सोचना चाहिए इसके बारेम कोई भी सवाल है तो कमेंट में जरूर पूछेगा बेक्ति के तृप से जूर कर बाते करने के लिए मुझे को आप इस्टाग्राम में फोलो कर सकते हैं मिलते हैं अगले वीडियो में तब तक लिए धन्यवाद शुक्रिया